हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम और welcome back to my channel. तो student value based question answer को आज कवर करेंगे और चैप्टर है आपका हिंदी का क्लास ट्वेल्थ वितान बुक का atit में दबे पाँव, और ये आपका चैप्टर नंबर थर्ड है। तो स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चन को। तो क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता को जल सभ्यता कहने का प्रमाण प्रस्तुत करते हुए बताइए कि वर्तमान में जल संरक्षण क्यों आवश्यक हो गया है और इसके लिए कुछ उपाय भी बताइए। तो उत्तर होगा कि सिंधु घाटी की सभ्यता में नदी, कुएं, स्नानागार और तालाब बहुतायत मात्रा में मिले हैं और वहाँ जल निकासी की उत्तम व्यवस्था के प्रमाण भी देखने को मिले हैं और इस कारण इस सभ्यता को जल सभ्यता कहना अनुचित नहीं है। तो स्टूडेंट, ये वो सभ्यता थी जिसने पहली बार भूमि में से जल निकालने की प्रथा को चलाया, कुएँ बनाए और तालाब बनाए। तो इसी सभ्यता ने भूमि से जल निकालने की प्रथा को शुरू किया था और यहाँ पर जल निकासी की बहुत ही उत्तम व्यवस्था थी। बड़ी-बड़ी नालियाँ थी, पक्की ईंटों से बनी हुई और वो ऊपर से ढकी हुई थी और जिसकी वजह से कि जल निकासी थी बहुत अच्छे तरीके से पूरे नगर में हो सकती थी। तो ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पर देखने को मिली। इसके अलावा यह सभ्यता नदी के किनारे बसी हुई थी। मोहनजोदारो के निकट सिंधु नदी बहती थी और वहाँ पीने के जल का मुख्य स्रोत जो थे वो कुएं थे। तो दूसरा जो कारण ये है इसको जल संस्कृति कहना कि ये नदी के तट पर बसी थी, सिंधु नदी के किनारे इसका विकास हुआ। यहाँ मिले कुओं की संख्या 700 से भी ज़्यादा अधिक है और मोहनजोदारो में एक जगह एक पंक्ति में 8 स्नानागार हैं जिनके दरवाजे एक दूसरे के सामने नहीं खुलते और यहाँ जल के रिसाव को रोकने के लिए उत्तम प्रबंध भी था। इसके अलावा जल की निकासी के लिए पक्की नालियाँ और नाले बने हुए थे। तो हर घर में यहाँ एक स्नानागार होता था, यानी कि नहाने के लिए एक जगह बनाई जाती थी और उसके अलावा सार्वजनिक स्नान घर भी हुआ करते थे जहाँ के लोग जाकर नहाया करते थे। और इसके साथ ही जो यहाँ से जल निकासी की जो सुविधा थी वो बहुत ही अच्छे तरीके से थी। जल रिसाव को रोकने के लिए कहीं से भी पानी की लीकेज ना हो, इन सारी चीज़ों को रोकने के लिए बड़े ही अच्छे प्रयास यहाँ पर किए गए थे। ये सारे के सारे जो प्रमाण हैं इस सभ्यता को जल सभ्यता करने सिद्ध करने के लिए पर्याप्त हैं। तो क्योंकि यहाँ पर जल के विषय में बहुत ही एक अच्छे तरीके से उसको नियोजित किया गया था, तो इसी वजह से हम इसको जल सभ्यता कह सकते हैं। वर्तमान में जो हमारे विश्व की जनसंख्या है वो बड़ी तेज़ गति से बढ़ी है और जिससे जल की मांग भी बढ़ी है। पृथ्वी पर तीन चौथाई भाग में जल जरूर है, पर इसका बहुत थोड़ा सा भाग ही पीने के योग्य है। लेकिन पीने का जो स्वच्छ पानी है वो सारा का सारा जल जो है पीने के लायक नहीं है, नमकीन खारा जल है और पीने का जो स्वच्छ जल है वो केवल थोड़ा सा ही है। मनुष्य स्वार्थपूर्ण गतिविधियों से जल को दूषित और बर्बाद कर रहा है, अतः जल संरक्षण की आवश्यकता बहुत ज़्यादा जरूरी हो गई है।
अब मनुष्य जितने भी प्राकृतिक चीज़ें हैं, नेचुरल रिसोर्सेज हैं, उनका दोहन बहुत अधिक मात्रा में करता है। उसको ये अकल ही नहीं है कि अगर वो आज इतनी मात्रा में इन संसाधनों का दोहन करेगा तो उसकी आने वाली पीढ़ियाँ इस धरती पर कैसे जीवन को बिताएंगी। जल का संरक्षण करने के लिए, जल को सुरक्षित करने के लिए हमें निम्नलिखित उपाय अपनाने चाहिए। नंबर एक कि हमें जल का दुरुपयोग बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, जितना ज़रूरी हो उतना ही हमें जल का इस्तेमाल करना चाहिए। नंबर दो, जल को दूषित करने से बचाने का हर संभव हमें प्रयास करना चाहिए, क्योंकि जो साफ जल होता है वो हमें बड़ी मुश्किल से मिलता है और इस दुनिया में कई देश तो ऐसे हैं जहाँ पानी जो साफ पीने का होता है वो ख़रीद कर पीना पड़ता है। अधिकाधिक वृक्षारोपण हमें करना चाहिए, क्योंकि जो वृक्ष होते हैं वो मिट्टी की क्षरण होने को रोकते हैं और उसके साथ साथ जो हरे भरे पेड़ होते हैं ये जब मिट्टी को रोक के रखेंगे, मिट्टी का क्षरण नहीं होने देंगे तो मिट्टी के नीचे हमें पानी पर्याप्त मात्रा में मिलेगा। फैक्ट्रियों तथा घरों का दूषित और अशुद्ध जल जो है नदी नालों तथा जल स्रोतों से हमें नहीं मिलने देना चाहिए, क्योंकि जब हम घरों का दूषित जल और जो फैक्ट्रियों में जो केमिकल मिला जल जो होता है वो नदी नालों में छोड़ देते हैं तो इससे वो सारा का सारा जल ही केमिकल युक्त हो जाता है, गंदा हो जाता है और जिसको कि हमें घूम फिर के वो हमारे ही घरों में आता है और हमें उसे पीना होता है, जिससे अनेक तरीके की बीमारियां होती है। तो इसी वजह से हमें इस केमिकल युक्त जल को नदी नालों में ना गिराकर उसकी कहीं अच्छे तरीके से दूसरी जगह निकासी करनी चाहिए। नदियों तथा अन्य जल स्रोतों को साफ़ सुथरा रखना चाहिए ताकि हमें पीने के लिए स्वच्छ जल प्राप्त हो सके। नदी नालों में ऐसा नहीं है कि जहाँ देखो वहाँ गंदगी फेंक दी जाए। इन सारी चीज़ों से जो पीने का पानी होता है, साफ जल होता है, वो दूषित होता है। तो ये सारी ही चीज़ें हैं स्टूडेंट्स जो कि हमें जल को सुरक्षित करने में, जल को सुरक्षित करने में कारगर सिद्ध हो सकती है। तो स्टूडेंट उम्मीद है ये आंसर आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए, ऑल पर हिट कीजिए ताकि आने वाला हर वैल्यूबल वीडियो आप तक पहुंचे। मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep watching, stay connected. Thank you.